अब ही हम जा रहे हैं जेकट की तो अब देखने के लिए जेपूर के लिए और जेपूर में जाने से पहले ही बच्चा पार्टी देखो इंगे एक जूला मिल चुका जूले पी एंजोई कर रहे हैं और कुछ खाने पिने के लिए इनकी समान और सुमन जी वो लेक तोड़ा चाय पी लेते हैं इसलिए हम रुगे हैं यहां और सुमन जी पी रहे हैं और मैं भी पी रहा हूं कुलडवाली चाय दोस्तों देखिए पहाड़ी इलाका आचुका है जेपूर का यह बाहर का इलाका नारगड की तरफ और उदर हम बोटनीकल गार्डन बायलोजिकल गार्डन की तरफ जा रहे हैं तो दोस्तों और उपर हमारा उपर से वीडियो बन रहा है हालो और कर यह देखिये सर और आसी रवाना हो चुके हैं जैगड की तोप देखने के लिए तो हम जाने वाले थे बोटनीकल गार्डन प्सरी बायलोजिकल गार्डन लेकि वह पह पर किसी हाताल की कारने में यह जा नहीं पए तो अभी हम जा रहे हैं जेगड़ की तोब देखने के लिए और गुड़ू को मिल गए है भाईया चलो गुड़ू आज तो तू इससे लग रहा है एक फोरिणर से लग रहा है ट्रेवल करने वाला तो सुमंजी भी चड़ रहे हैं गड़ पर वाबू चलेंगे कैसा लग रहा तू अच्छा लग रहे हैं यह देखो विया है है लो विया है है लो सब को लो है लो दोस्तों यह है जेगड़ की जे वान तॉप देखिए किती बड़ी है घगे जेखिए किया है जोड़े वड़ू एलो बर एलो बर विया तो सब्सक्राइए क्या है है तो यह तो सब्सक्राइब यहां पर आया थे किसने बताया किस लिए दूंब जाकश पर करने दूब लोग ने कीज है पॉज वाप शब्टकू इसके टाइट देखो बावू टाइट डो टाइट देखो इसके जोलो लोकी बनी वी है तो दोस्तों आप देख रहे हैं किता बड़ा यह यह ये वाण अब आहिंट इसके लिए पूरा तो दोस्तों यहां पर पूरी डिटेल लिकी हुए आप पढ़ सकते हैं विश्व परसीद जेवान तो खनिर्मान स्वाई जेशिंग जी दिरत्य ने शासन काल सन 1720 इस्वी जेगर इस्तित कार खाने में वहा था लंबाई 20 फिट गुलाई 8 फिट साथ 7.5 इंच और वजन 50 टन है तो यह डिटेल आप पढ़ सकते हैं और नीचे भी आप देख सकते हैं यह वाला खाई इलाका इदर पानी मानी आता है और इदर से यह देखा किता खुब शुरत और मैं आपको आगे दिखाता हूं यह देख पुश्कों आ गई है हassan वैये आपको याद होगे है फुश्कर वीडियो में वह वाले हैं यह बंदू कंदू चलाने के लिए से यह बंदू की निसाने के लिए होता है वह नीचे से दिख जाए उपर से तो लगाएगा नहीं उसका निसान इंदर से लग जाएगा और यह हो सकता है बड़ा वाला इलाका है वो तेल के लिए हो सकता है उस तो पानी संग्रीत करने के लिए किलों पर होता ही था पानी के ट और शेख ड्राय वाला 기 allí अधरी पानी को अपिर्ण श्वादी करा है कि है फिर्ण उसा खेया जार कि तर देखते हैं अन्धर क्या है पानी का नहां थे टेंक है पानी का थे ईक थेटे का उतना है है ईसके फेंट केंदह नहीं कर से इसके इंदर पानी का सिस्टम है अभी पाइप लगे वे और रेन वाटर हर्वेस्टिंग का यह सिस्टम है तो दोस्तों जेगड़ पर आगया पार्किंग से आगया आते हैं तो इदर से आप जा सेकते हैं सास्त्रागार में और मंदिर का रस्ता इदर और इदर आपको इदर से एंट्री बाबू देखो यह बजाने वाला बिगुल बजाने वाला और यह भी देखो चोटी एक तोप है सामने देखो सामने इतर देखो मेरे तर मेरे तर मेरे तरव हां और सर बंदूग चलाने की तियारी कर रहे हैं वैस वैस दोस्तों यह देखिए ओंट्री एट बोर की बंदूग है आयरम 18th century की और यह लेगे पर इसमें लकडी का बहु अणियाए और धानी कि यह कि घुमीट है गशी कि टोप जैसे आए ऑर यह देखो इस चलेगा के दूप यह देखो हाथ पे पहनने की लड़ाइ करने के हैए हूं दो अब बंदाल हैल मेट पर्सु मंतर यह देखिए पर्षो रमजी के जो प्रसे हो दो देख दे गए लकड से आपले के बने में मेनी मॉडल इसमएं धिखाएगे कि यह क्वाइ इन सरू है उत्म है यह देखी अदेना उजना इंतर जादा थी यहां पर डिटेलिंग तोड़ी कम है और यहां पर जदा पुरान नहीं है अभी यह दिए दिखो ताइम बंब तो मिट्री के बने वदे टाइम बंब सेंटींचेंचुरी बारु जाचने की मशीन और यह रोकेट ऐसे रोकेट होताते हैं इनकी द्वरा छोड़ा जादा रोकेट गोई और गर्मी का मज़ा आइस्क्रीन के साथ बावो ले रहा है गर्मी है और यह बीच में जगह आते देखूं यहां पर काफी मशीनरी और कार् किल्बती निवास सुबट निवास तो यह तो आप नगाड़े देख रहे हैं यह गुल्फ काट यह तो अलफ डाल की लगती है और यह नगाड़े और यह इदर कोई मसीन है कोई हवा देने का कुछ कूलर टाइप से लग रहा है यह जो पालकी है मुझे रगता है हाती वाल पाड़े का लकड़ी का कूलर कुछ सिस्टम है और वैसा यह कुछ एक हो रहा है तो बीच में ही चोक साता है यहां पर आपको यह देखने का मिलेगा और यह जीब सा है यहां पर एक सिस्टम रखावा इसका पता नहीं क्या है रूम बने वे हागे के लिए बहुत बड़े जगह में फेलाओ है स्पेशियस है ऐसा नहीं की तंग जगह बहुत ही खुली खुली जगह है सब जीजे आराम से रिलक्स ओहो क्या हुआ यह और क्या पेड़ का दर्स से अधभुत बहुत ही सांदार जदा तो प्रणनी से 200 साल को रहना हो सकती है ऐसे पुदार अपने बैठके जाज दर बार या कुछ से चलगता होगा तो दोस्तों आगे आपको गलेरा मिलता है यह बहुत ही ठंडा है बाइस साबे से लगए चिल्डवारी इधर इधर जारो तरफ भुलबले ऐसी है और यह चुने का बना हुआ है तो थोड़ा अलगी बजा रहा है तो दोस सिंग के समय बना गया था और बाकी डिटेल आप यहां बढ़ सकते हैं तो यह देखिए दोस्तों यह है जनना साही बोजनाले और इसके बार में डिटेलिक रिकी हुई है और यहां पर ऐसे खाना खाते थे तो उसका भी आपको श्टेचर देखने में मिल रहा है देगो ता यहां पर पूरी मंकी गेंग आई हुए है और यह देखिए मंकी स्पेड में काफी मात्रा में आपको दिख रहे होंगे ओ क्या डाइव लगाई है और यह बगीचा है जीशे के आपको देखने को लग रहा है यह बगीचा इसमें आराम से राजा माहरा अराया घुमती हई तो दोस्तों यह है आमेर फोर्ट आप देख सकते हो नीचे की तरफ और यहां पर पानी का है और इधर यह आमेर यानि पूराना ओल्ड जेपुल ऑल्ड की वह सबसे स्टार्डी में यही था बार में जत्र बसा उद्धर वाला वह आगे उद्धर है यह पर देख सकते हो कितन पौरल ऐना फानी डायों अब बस ठाव है कि रिक्ष् अबधिक घंडी यह पर बहुत हम हlagen कुछ द सहा अ यहरे संब धीन हैं ai शुंआ मद रुकर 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 जाने तो इसको जाने देवा जाने दो ओधर से आज़रू ज्टर इसर मोबाईल का मोबयला रिए डिए el का नाल बोगा गार जा सुलो की फ्लोरнее डिए है न Mogशू तो यह फूलों के लिए इसने जपटा मार दिया फूल खाने के लिए क्या हुआ गुरू अभी मंगी ने किया किया तो यह फूलों के लिए तो बनाने के लिए खराद परिसर जेगड के तोफ कार काने का खराद परिसर एक यांत्रिक संयत्र है कार काने का खराद इसा है तो मद्देकार ने युद्द सेली तदा तोब निर्वान की तक्निक का अनपर मुदाण इसका उप्योग ठोस देले नाल में छेद करने के लिए किया जाता था बाकी डिटेल आवियां बे पोज़ करके पढ़ सकते हैं और यह जो सिस्टम था वह य अगले इसको रोटेट किया जाता हो सकते है जानुवर एनिमल्स का परियो करके रोटेट किया जाता तो यहां पर नाल में छेद दिर्के इसको बनाने के लिए तोब का कार खाना था और उस टाइम समय की रंगत उस तमय के चीज़ें देखे वो थी अजब गजब चीज़े करेंगे आपको और भी चीज़ी दिखाएंगे अगले वीडियो में कभी आपको आप मेर भी दिखाएंगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकुन क्लिक कर लें जिसे ग्याने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे हैं